रामरम्जी जुस्तों वेल्कन वायां के देज़कों कमेंट सेक्षण में रामरम्जी जरूर कीजएगा एंड दोस्तों आज के टॉपिक है कि पार्टनमर्मकरारज़ेशन अच्छे से गिरोग कर पाओगे तो दोस्तो वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजेगा एंड दोस्तो वीडियो को शायर जबर करोगे तो बहुत सरे लोगों का फायदा होगा उनकी प्रॉब्रम सॉल्व होगी एंड दोस्तों मुझे भी वो इंटिवेशन मिलेगा जिसकी विए से मैं और अच्छी वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा सो वीडियो को स्टाट करते हैं तो दोस्तों आज इस पेज का में हम चेक लेने वाले हम है प्रत्रां कि डिखते हैं कितने हैं तो दोस्तों प्रफाइज अब देख सकता हो इसका जीरीच है ने किहसाब कर दक्ति आएञタ डिक definite कि यह मतलब कि का अच्छा अच्छीव है सब द दोस्तों पेज का problem and solution मैं दोनों बताऊंगो तो वीडियो को skip मत किजिएगा पूरा देखेगा सो दोस्तों पेज क्वालिटी देखते हैं कि पेज क्वालिटी कैसा है सो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो पेज क्वालिटी पर कोई violation नहीं है यौर पेज अच्छा है अब इस पेज पर जो प्रॉब्रम है क्या है कि वह कह रहे थे कि मेरे को मेरा मेरा करा दो जो इसका पार्टनर में आपको दिखाता हूं तो यहां पर हम फेजुक और क्रीटर्स में आगे मैं अल्लेडी ओपन करके रखा था तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका यह पार्टनर मेरेशन पालीसी है वह इन हो दोस्तों इसको गोन चाहिए अगर यह jeई लेजिवल होगा टाब ही और आपको प्रटनर मेरा मेरीशन पालीसी तो आपका पेंज मूही हो सकता थो दोस्तों इसनों ब्रैंड कोलीडिया है इसलिए यह ब्रैंड कोलैक्स पर बात करेंगे तो दोस्तों मैं यहां पर आपको लेकर चलता हूं creator studio में आप यहां पर देखते हो तो creator studio का आपको बिटन मिल जाएगा तो आप यहां सर्फ जा सकते हो जो new creators है then मैंने open करके रखा है तो मैं direct वहां पर चला जाता हूं so दोस्तों अभी हम यहां पर हैं and मैं यहां पर दिखाता हूं कि partner monetization policy जो और red क्यों हुई है ठीक है उसका right reason क्या है फिर हम उस reason पर काम करेंगे so दोस्तों यहां पर monetization पर जाएंगे and सब्से last में आप देखोगी तो policy issues का एक option मिलता है जहां पर आप click करोगे तो आपको यहां पर issue पता चलेगा so दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर monetization issue के ओपर आया है यह issue monetization के ओपर आया है and issue क्या है in authentic engagement तो दोस्तो इस पेज़ पर inauthentic engagement का issue आया हुआ है जो inauthentic engagement जो मेरी वीडियो को पहले देख चुके हैं उनको पता होगा कि क्यों आता है and new लोगों के लिए मैं बता जिता हूँ दोस्तो जब आप कोई ऐसी activity करते हो जो मतलब कि inauthentic होती है ठीक है like आप किसी से बोलते हो कि मेरी फोस्त को like करो share करो मतलब कि indirectly है directly आप उनको किसी ना किसी चीज को करने के लिए force कर रहे हो ठीक है तो ये inauthentic engagement में आता है कि वो अपने दिल से आपकी facebook page पर जो वीडियोस हैं जो picture से उनको like नहीं कर रहे हैं आपने कुछ लिख दिया है चाहें वो like करें या ना करें ठीक है आपके लिखने के बाद भी चाहें वो like करें या ना करें आपने लिख दिया मतलब की facebook की नजर में वो आ गया एंड facebook ने उसको count कर लिया कि आपने ये activity की है और ये activity होती है inauthentic activity ठीक है अगर आप देखो facebook जो है ना वो new logo को बहुत जादा चांस देता है मैंने देखा है कि बहुत ही जादा चांस देता है बट मैंने जैसे कि पहल पता एंड किसी को नहीं पता लेकिन जब वो लिमिट क्रॉस हो जाती है तो facebook आपको कोई ना कोई इशू जिस इशू को आप मतलब जो इशू आपके facebook पेज़ पर आना चाहिए उस इशू को आपके facebook पेज़ देता है as a warning कि आप ये activity कर रहे थे इसके बेसे हमने ये इशू बेजा है आप इसको ध्यान में रखो ठीक करो एंड अच्छे से वर्क करो कोई इशू नहीं आएगा इसलिए warning के तौर पर वेज़ जाता है कि आपको information नहीं होगी इस वेज़ से आपने activity के अब जब आपकी facebook पेज़ पर इशू आ जाएगा तो आप उसकी information लोगे knowledge लोग इसे ही आते हैं तो इसमें भी content का ही problem है तो हम content यहां पर देखने के लिए चलते हैं तो अभी Facebook पेज़ लेवल पर चलो जाते हैं तो यहां पर हम बात करेंगे कैसे रिमूव होगा एंड यह किस वएसे इस पेज़ पर आया है तो यहां पर हम only post को देखेंगे ठीक है तो हम only post select कर लेते हैं कि बाकी चीज़ें हमें नहीं देखनी है तो only हमने post पर क्लिक करते हैं यहां पर page load हो गया तो दोस्तों अब यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर first video यह आ गया ठीक है अगर आप किसी video को अपनी admin ID से share करते हो ठीक है share करने का मतलब indirectly आप कि लोगों के प आप भेज रहे हो उसको जबरदस्ती भेज रहे हो लोगों तक तो यह in authentic engagement में आता है और यह काम अगर आप अपनी admin ID से करोगे तो problem है and other ID से कर रहे हो तो problem नहीं है and other ID भी किसी और phone में login होने चाहिए यह नहीं कि आपका वही IP address दूसरी ID में आ रहा है और आपकी admin ID में भी IP address है तो IP address भी change होना चाहिए दोस्तों ठीक है तो other ID का use करें अगर आप share कर रहे हो तो and दोस्तों यहां देश सकते हो मैंने बताया कि आपको like नहीं करना है share नहीं करना है and इन्होंने जो page owner है इन्होंने अपनी वीडियो को अपनी ID से ही like करके रखा है जिसका मतलब यह in authentic engagement को खुद भी generate कर रहे हैं और लोगों को भी कह रहे हैं तो दोस्तों यहां पर लाइक है इनको यह हटाना पड़ेगा मतलब कि जितनी भी इन्होंने पोस्ट को like किया है उनको unlike करना होगा dislike करना होगा ठीक है दोस्तों तो यह reason होता है इसलिए आता है यहां पर again a reason like and follow our page for more Islamic ठीक है मतलब कि इसलाइमिक पोस्ट यहार इन्होंने बोला है कि अगर आप और देखना चाहते हो तो इसको like करो follow पेज को एंड ठीक है यह in authentic engagement में count होता है आप किसी को नहीं बोल सकते Facebook platform पर आप किसी को नहीं बोल सकते कि इस post को like करो share करो follow करो page को ऐसा बोलते हो तो यह in authentic activity में count होता हो जैसे कि मैंने बताया कि जब limit cross होगी तो आपको नहीं पता चलेगा कब हुई but Facebook को पता है and Facebook आपको issue दे देगा जैसे कि इस page के साथ हुआ है ठीक है and इस post पे आप उपर तो लिखा ही है ठीक है नीचे भी love का जो है वो like कर दिया ठीक है love के emoji से like कर दिया गया यहां पर बहुत सारी post मैंने देखी है जहां पर यह like and follower page ऐसा है करके इन्होंने लिखा है and और क्या title बिल्गुल सेम है देखो दोस्तों यहां पर भी same title है and उपर आली post पे भी same title है तो title भी same नहीं होना चाहिए title भी आप अलग रखो different different रखो same नहीं होना चाहिए फिर से देखिए दोस्तों same title different title होंगे तो ज्यादा better है फिर से same title and video को यह like भी किया गया है तो दोस्तों यह activities होती हैं जिनके वज़े से आपकी Facebook page पर यह issues आ जाते हैं तो यह तो आप title को हटाईए ठीक है आपको यह सारी activities हटाने पड़ेंगे आप title description को change कीजिए या फिर इसको delete ही कर दीजिए नया content डालिए ठीक है जो यह आप पोस्त को like करते हैं उसको like मत कीजिएगा अपनी admin ID से share मत कीजिएगा तो यह सारी activities आपको करनी है एंड जिन groups में आप already share कर चुके हो आप को मैंने other video बना रही है मैं उसका link description में दे दूँगा कि share post को कैसे delete करना होता है तो अगर आपने अपनी post को groups में share किया है और आपको नहीं पता आपने कहा कहा share करती है तो एक video का link मैं description में दे दूँगा उसको देख करके आप अपनी share post को delete कर सकते हो तो वीडियो को उस वीडियो को भी पूरा देख लेजेगा क्योंकि अग जब तक आपके facebook page से problem को आप दूर नहीं करोगे तब तक यह नहीं हटेगा चाहें आप लाखो अपील कर दो ठीक है तो दोस्तों जब यह आप ठीक कर दो आपको पता होगा कि आप कब ठीक कर दोग है देन उसके बाद आप देखोगे कि उसके बाद आपको एक महिने तक मलग के अच्छी सी पोस्ट डालनी है और आप देखोगे कि वन मंद के बाद यह अट जाएगा बाई चांस नहीं हटता है तो एक रिजन तो यह होगा कि आपकी अभी कोई नो कोई एक्टिविटी रह चोपी करोगे करने लाओ फिर से कि रिएटर उस्क्रीन शट लेना है स्रिफ इतने का पर इंपंटिक गल्में के बाद जो है हमारा partner monetization रेड है ठीक है तो हम यहाँ पर partner पर करेंगे क्योंकि हमारे partner monetization पर problem है यहाँ पर आपको page link देना है और जो मैंने आपको screenshot बोला था screenshot आपको क्लिक करना है वो screenshot यहाँ पर आपको upload करना चुछ फाइल पर क्लिक करके उसको upload कर देना है और आपको send button पर क्लिक कर देना है तो दोस्तों इस तरीके से हम मलग इस तरीके से mail की जाती है अपील की जाती है ठीक है तो आपको appeal करने के बाद आपको या तो तुरंत reply आ जाएगा Facebook का या फिर कुछ time के बाद and आपका जो भी problem है जो भी आपका यहाँ पर restriction होता है या फिर monetization issue होता है वो Facebook team हटा देगा वो आपका page review करेगा उसके बाद हटा देगा उसको कोई issue नहीं मिलेगा तो उसको कोई गलत activity नहीं मिलेगी तो आपको वीडियो पसंद आई हो आपको लिए वीडियो इंफ्रमेटिव हो आपको बहुत ज्यादा knowledge मिला हो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा and comment करके बताएगा और शेर तरू किजेगे ज्योंकि आप शेर करोगे तो बहुत सारे लोगों की help होग और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए राम नहीं जी